जी, Assalamualaikum, आज मैं आपको बताऊँगा कि अपने QIK को के साथ हम जब वीडियो बनाएं तो वो automatically YouTube पे और Facebook पे कैसे चली जाए तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम QIK में लॉग इन कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर My Networks लिखा हुआ है इस My Networks को दबाएंगे और My Networks को दबाने के बाद हम यहाँ पर Facebook दबादेंगे जैसी हम Facebook दबाएंगे तो वो कहाँगा कि आप अपने QIK को Facebook से connect कर लें, हाँ जी, हमने का हाँ जी, कर ले हो वैजन हमने पहले से लॉग इन करके रखा वा था Facebook को यहाँ पर तो उसने का कि यहाँ जी ठीक है तो हमने इसको कहा कि अब हम QIK को परमेशन दे रहे हैं कि आप Facebook के पास जागे डेटा देते हैं अभी यहाँ पर OK आ गया, चेक भी लग गया तो automatically अब जो भी वीडियो बनाया जाएगी वो Facebook पे चली जाएगी जो कि पब्लिक वीडियो हुई, दूसरा हम YouTube के साथ भी यही हरकत करने जा रहे हैं, अब हमने YouTube दबाया, उसने का कि authorize कर दिया, अब हम वो YouTube को जाकर authorize की request दे रहा है, वो कह रहे है कि मैं YouTube पे वीडियो करो हाँ जी YouTube पे वीडियो दाल लिया करो, अब YouTube के बाद पे authorize का वी, कि QIK की वीडियो आटमाटिकली YouTube पे चली आगी, अब यह बूच रहे है कि पब्लिक वीडियो जिदनी भी है मेरी, मैं YouTube पे दाल दो हमने का जी हाँ जी दाल दो, change कर दी settings, इसी तरीके से अगर हमारी झाल झाल